Hello friend, welcome to my YouTube channel. और इस वीडियो में हम देखेंगे निफ्टी का एनालिसिस फॉर नेक्स्ट वीक। तो फ्राइडे के दिन निफ्टी जो है तो लगभग 16,250 पे बंद हुआ है, लगभग 250 पॉइंट नीचे बंद हुए हैं हम 1.5% लॉस के साथ। और जैसे मैंने कहा था कि 16,450 का अगर लो तोड़ता है निफ्टी तो हम 16,200, उसके बाद में 15,900, 15,600 और 15,350 की तरफ जा सकते हैं। तो हमने 16,200 का आज लो देखा, वहाँ से रिकवरी भी आई अच्छी खासी इंट्राडे में, फिर से जो है तो फ्रेश सेल ऑफ आया। तो यहाँ जो है तो जिस तरह से मार्केट नीचे जा रहा है, मुझे लगता है कि हम रिकॉर्ड लो जल्दी देखने वाले हैं और मार्च जो है तो बहुत पेनफुल रहने वाला है इन्वेस्टर के लिए। तो चलो देखते हैं कि अगले वीक के लिए trading प्लान क्या हो सकता है निफ्टी के लिए। तो शुरू करते हैं फर्स्ट विथ मंथली चार्ट। तो मंथली चार्ट पे आप देख सकते हो कि निफ्टी जो है तो थर्ड मंथली कैंडल दिखा रहा है रेड कलर में। पहले हमने लगभग जैन की कैंडल देखी थी, लगभग 50 पॉइंट नीचे बंद हुए थे हम लॉस के साथ। उसके बाद में फेब में हमने लगभग 3.5% का लॉस देखा, लगभग 550 पॉइंट का लॉस। और अभी जो है इस महीने के लिए हम ऑलरेडी 535 पॉइंट नीचे ट्रेड कर रहे हैं, लगभग 3% प्लस जो है तो नीचे ट्रेड कर रहे हैं फॉर the month. तो यहाँ अच्छा खासा सेल ऑफ चालू है, या फिर कहिए कि रिस्क ऑफ ट्रेड चालू है इक्विटी मार्केट में। जो इन्वेस्टर है जिन्होंने यहाँ इन्वेस्टमेंट किया होगा इस जोन में, वो सभी अभी यहाँ जो है तो प्रॉफिट बुक कर रहे हैं। तो यहाँ नीचे के लेवल जो है तो हमें आते हुए दिख रहे हैं। अभी अगले जो वीक है उसमें हमें देखना है कि एज पर मंथली चार्ट जो सपोर्ट दिख रहे हैं 15,900 और 15,380, तो ये मुझे लगता है कि नेक्स्ट टारगेट जोन होनी चाहिए। और नेक्स्ट वीक में ये जो लेवल्स है ये हमें देखने को मिल सकते हैं 15,900 और उसके बाद में 15,350, ये दो target as per monthly chart हमें दिख रहे हैं। और यहाँ अभी तक सेल सिग्नल नहीं आए हैं, तो हम सिर्फ करेक्शन में हैं। अगर ये सेल सिग्नल में कन्वर्ट हो जाता है तो ये पूरा ही साल जो है तो इन्वेस्टर के लिए बहुत बुरा रहेगा और हम जो है तो धीरे धीरे नीचे ड्रिफ्ट डाउन होते रहेंगे। बीच बीच में बाउंस बैक आएंगे, मगर आपको प्राइस एक्शन उतनी स्ट्रांग नहीं दिखेगी जिस तरह से मार्केट नीचे गिरेगा। तो अभी देखते हैं वीकली चार्ट। तो वीकली चार्ट पे आप देख सकते हैं कि इस वीक जो है तो हम लगभग 400 पॉइंट नीचे बंद हुए, लगभग 2.5% लॉस के साथ। लास्ट वीक हमने लगभग 622 पॉइंट का लॉस देखा था, लगभग 3.5% नीचे बंद हुए थे, उसको ही हम कंटिन्यू कर रहे हैं। और यहाँ जो है तो दिक्कत भरी बात ये है कि वीकली चार्ट पे हमने 50 वीक का जो एवरेज है उसको ब्रीच कर दिया है। तो ये जो है ये बहुत ही बेरिश साइन है और हमें आने वाले दिनों में, आने वाले हफ्तों में, शॉर्ट टू मीडियम टर्म में 15,350 से लेकर लगभग 14,700 तक के लेवल जो है तो निफ्टी में दिखाई दे सकते हैं। यहाँ जब तक निफ्टी 16,450 के नीचे है तब तक मुझे नहीं लगता कि निफ्टी जो है तो बाउंस बैक कर पाएगा। तो 16,450 जो है तो बहुत ही स्ट्रॉन्ग सप्लाई जोन का काम करेगा। उस लेवल पे आता है तो वो शॉर्टिंग के मौके रहेंगे। जैसे हम 450 के नीचे जाएंगे हमें जो है तो नेक्स्ट बियरिश जोन में चले जाएंगे और उसका जो टारगेट रहेगा वो रहेगा 15,350, उसके बाद में 14,700। तो इन टारगेट के लिए आपको तैयार होना है। और यहाँ जो अगले वीक के लिए मेरी स्ट्रैटेजी रहेगी वो सेल ऑन राइज रहेगी। जब तक मार्केट 200 डेज एवरेज और ये जो 450 का लेवल है इसके नीचे रहेगा तब तक हम हर एक बाउंस बैक जो है तो बेचने की कोशिश करेंगे with a strict stop loss. और यहाँ वोलेटिलिटी बहुत ज़्यादा रहने वाली है। ऑलरेडी इंडिया विक्स जो है थोड़ा सा कूल ऑफ हुआ है, मगर फिर भी हम 28 पे है, तो हमें दोनों साइड के ट्रेड देखने को मिलेंगे। मगर आपको अगर रेजिस्टेंस के पास आता है निफ्टी तो आपको सेल की ही पोजीशन लेनी है यहाँ। और मुझे लगता है कि नीचे के लेवल हमें निफ्टी जो है तो शॉर्ट टू मीडियम टर्म में अच्छे खासे नीचे के लेवल दिखा सकता है। अभी देखते हैं डेली चार्ट। तो डेली चार्ट पे आप देख सकते हैं कि हमने कोशिश की थी 200 डेज का एवरेज ब्रीच करने की, वहाँ अच्छा खासा सप्लाई आया था और आज जो है तो हम अच्छे खासे गैप डाउन के साथ खुले, बाउंस बैक किया, थोड़ा सा गैप फिल किया और उसके बाद में फिर से नीचे आए। तो यहाँ जो निफ्टी का टारगेट था 16,350 वो अचीव हो चुका है। अभी next target as per daily chart जो है तो ये 15,950 का और उसके बाद में 15,350। तो ये दो टारगेट जोन रहेंगे अगले वीक के लिए। तो पहला टारगेट तो नज़दीकी है, लगभग आपको करंट लेवल से 300 पॉइंट नीचे है, तो पहला टारगेट रहेगा 15,950 और वो ब्रीच हो जाता है तो हम फिर से एक सेल ऑफ देख सकते हैं मार्केट में जो लेकर जाएंगे इसको 15,350 की तरफ। तो यहाँ सेल ऑन राइज व्यू रखना है। यहाँ वोलेटिलिटी रह सकती है ऊपर अगर जो रेजिस्टेंस लेवल है हमने जैसे देखी वीकली चार्ट पे पहला रेजिस्टेंस लेवल रहेगा 16,450 का, अगर वो क्रॉस करता है तो मेजर रेजिस्टेंस रहेगा 16,750 का। तो ये दो लेवल आपको वॉच करना है। इन लेवल पे अगर मार्केट मिलता है तो आपको बिल्कुल शॉर्ट जाना चाहिए with a strict stop loss. जो ऑप्शन ट्रेडर है उनके लिए सलाह रहेगी कि आप जो है तो बाउंस बैक पे at the money put option लेकर चलिए। जिन्होंने आज भी पुट ऑप्शन बाय किए होंगे उन्हें जो है तो जो गैप अप गैप डाउन मिला उसमें ही अच्छा खासा लगभग 70 to 80% profit हमें देखने को मिला, क्योंकि शुरू में जब मार्केट नीचे गिरा तो वहाँ अच्छा खासा पैनिक था due to nuclear reactor thing. तो वॉर में ये सब चीज़ें चलती रहेगी। मैंने पहले भी बताया आपको कि वॉर एक जो है तो बहुत ही फ्लूइड सिचुएशन रहती है, डायनामिक सिचुएशन रहती है, हर दिन नए डेवलपमेंट होते रहते हैं और उसको मार्केट जो है तो रिएक्ट करते रहता है। मार्केट कभी वॉर में होप देखता है तो कभी बहुत डिस्पेयर रहता है और उसकी वजह से अच्छा खासा बैड न्यूज़ पे सेल ऑफ आ जाता है। मगर यहाँ मोस्टली जो ट्रेंड है, जो चार्ट पे दिख रहा है, वो बेरिश है और यहाँ हमारा सेल ऑन राइज भी हो रहेगा। ऊपर के लेवल जो है तो 450 और 750, ये दो रेजिस्टेंस है अगले वीक के लिए। इन लेवल पे मार्केट मिलता है तो हम शॉर्ट जाना चाहेंगे with a strict stop loss. 101 point का स्टॉप लॉस रखना पड़ेगा और नीचे हमें अच्छे खासे 300, अगर 450 से पकड़ते हो तो वहाँ से हमें लगभग 550 पॉइंट का जो है तो फॉल मिल सकता है, 500 से 550 पॉइंट का। अगर हम फाइनल टारगेट देखेंगे तो उस करंट लेवल से लगभग 1100 से 1200 पॉइंट निफ्टी नीचे गिर सकता है। और ये जो है ये मीडियम टर्म में पॉसिबल है, मतलब ये मीडियम टर्म मतलब इसके लिए कम से कम 2, 3, 4 हफ्ते लग सकते हैं ये टारगेट आने के लिए। ये एक ही हफ्ते में नहीं आएगा, मगर अगले हफ्ते आप जो है तो 15,950 का लेवल एक्सपेक्ट कर सकते हैं। अगर कुछ बहुत ही बुरा डेवलपमेंट हुआ वॉर साइड पे तो हम जो है तो अच्छा खासा सेल ऑफ देख सकते हैं, शार्प सेल ऑफ देख सकते हैं, जिसको मार्केट जो है तो फास्ट जो मोमेंटम के साथ लगभग 15,350 के लेवल को भी जा सकता है। अभी फिलहाल उसकी संभावना, क्योंकि जिस तरह से नीचे से बाइंग आ रही है, क्योंकि हम जो है तो नीचे से थोड़ा सा रेजिलेंस देख रहे हैं, नहीं तो ऐसे कैंडल बनती नहीं, इस तरह से कैंडल बनती जहाँ जो है तो मार्केट हरदम लोस पे क्लोज होता। मगर यहाँ जो है तो नीचे के लेवल से अच्छी खासी बाइंग आ रही है, थोड़ी सी शॉर्ट कवरिंग आ रही है, तो मार्केट भी थोड़ा सा इनडिसाइसिव है और वहाँ उसको फियर है कि अगर कुछ पॉजिटिव डेवलपमेंट हो गए तो यहाँ शॉर्ट कवरिंग रैली ट्रिगर होगी, मगर उसकी संभावना बहुत कम है। जैसे हमने वीकली चार्ट पे देखा मेजर लेवल टूट चुके हैं, तो इसके वजह से यहाँ जो है तो 450 के नीचे और ऊपर अगर और बड़ा बाउंस बैक आता तो 750 के नीचे भी हम जो है तो शॉर्ट जाना चाहेंगे with strict stop loss. जो ऑप्शन ट्रेडर है वो अगले वीक के लिए 450 का जो पुट ऑप्शन है उस पर फोकस कर सकते हो। वो in the money put option है, मगर उसको आपको डिप्स पे बाय करना है और उसमें जो स्टॉप लॉस रहेगा आपका वो रहेगा लगभग, आपको जो स्टॉप लॉस रखना होगा उसमें तो एक 100-150 पॉइंट का फ्यूचर पे स्टॉप लॉस, अगर लगभग 16,600 पे अगर फ्यूचर जाता है तो उस ऑप्शन में जो भी लॉस होगा वो लेकर निकल जाना पड़ेगा आपको। और ये मैं मंथली ऑप्शन की बात कर रहा हूँ, ना कि वीकली। तो उस पर हम फोकस कर सकते हैं, वहाँ भी हमें लगभग 2x plus gain देखने को मिल सकते हैं। अगर मार्केट जो है तो अच्छा खासा स्लम्प आया मार्केट में या सेल ऑफ आया तो वहाँ अच्छे खासे गेन देखने को मिल सकते हैं। और फ्यूचर ट्रेडर के लिए 450 और 750 ये रेजिस्टेंस लेवल है, उन लेवल पे मार्केट मिलता है तो आपको 100-150 पॉइंट के स्टॉप लॉस के साथ शॉर्ट जाना चाहिए निफ्टी पे। और हमारे जो टारगेट आएंगे अगले वीक के लिए वो 15,950 वो टूटता है तो 15,350 के टारगेट आपको मिल सकते हैं। तो I hope so कि ये जो एनालिसिस है ये आपके लिए हेल्पफुल रहेगा। तो प्लीज़ दोस्तों वीडियो को लाइक कर दीजिए, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ शेयर कीजिए। अगर आपको मेरे वीडियोस पसंद है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। अगर आपको मेरे साथ लाइव मार्केट में ट्रेड करना है तो मेरी जो प्रीमियम सर्विस है उसके लिंक्स आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे।
वहाँ जाकर चेक कीजिए। And thank you for watching this video.
Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.